BCCI समझ रहा था इस खिलाड़ी को निकम्मा, पिता की आंखों में आ गए थे आंसू, ये खिलाड़ी तो क्रिकेट का किंग निकला। क्यों रोने लगे थे फूट फूट कर पिता नौशाद, वजह क्या थी? एक इंटरव्यू में सरफराज ने खोला बड़ा राज। सच्चाई जानकर उड़ गए सभी के होश। सरफराज के पिता ने बताया बचपन से लेकर टीम इंडिया तक का सफर। कप्तान रोहित शर्मा भी खुशी से झूम रहे हैं तो राहुल द्रविड़ भी गर्व से सीना चौड़ा करके चल रहे हैं। जडेजा ने अपनी गलती की माफी मांग ली और सरफराज खान इस वक्त टीम इंडिया के हीरो बने हुए हैं। लेकिन डेब्यू मैच के दौरान सरफराज खान के पिता की आंखों से आंसू क्यों निकले, इस बात की सच्चाई 90% लोग समझ ही नहीं पाए। खुद सरफराज खान के पिता ने रोने की सच्चाई बता दी। जिन जिन लोगों ने सुना कि सरफराज खान के पिता की आंखों से आंसू क्यों निकले, वो खुद सुनकर भावुक हो गए। दरअसल सरफराज खान को देखकर पिता को अपना दिन याद आ गया। सरफराज खान के पिता अपने देश भर के लिए खेलना चाहते थे, लेकिन किस्मत के मारे बेचारे सरफराज खान के पिता को ये मौका नहीं मिला। और जब बेटे को भारत के लिए खेलने का मौका मिला तो वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पाए, बेकाबू होकर फूट फूट कर रोने लगे। सरफराज खान में उनको अपनी झलक दिखाई दे रही थी। सरफराज खान के पिता ने और क्या कुछ कहा, अब सब कुछ हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। सरफराज खान ने छह साल की उम्र से ही अपनी क्रिकेट यात्रा की शुरुआत की थी। शुरू से ही वो अपने पिता के सामने एक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी बनने का सपना देखते थे। दो दशक बाद मुंबई के इस बल्लेबाज का ये सपना गुरुवार को सच हो गया, जब इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट से पहले पूर्व कप्तान अनिल कुंबले ने उन्हें टेस्ट कैप सौंपी और मैदान पर मौजूद उनके पिता नौशाद रोते हुए अपने बेटे को टेस्ट कैप मिलता हुआ देख रहे थे। सरफराज ने अर्धशतक के साथ अपनी योग्यता साबित भी की। हालांकि वो शतकवीर रविंद्र जडेजा के साथ मिक्सअप के बाद नॉन स्ट्राइक एंड पर रन आउट हो गए, नहीं तो वो एक बड़ी पारी खेल सकते थे। हालांकि 26 वर्षीय सरफराज को किसी से कोई शिकायत नहीं है। सरफराज ने पहले दिन का खेल समाप्त होने के बाद मीडिया से कहा, पहली बार मैदान पर आकर और अपने पिता के सामने कैप लिया। मैं छह साल का था जब उन्होंने मेरी क्रिकेट ट्रेनिंग शुरू की। उनके सामने भारतीय टीम के लिए खेलना मेरा सपना था। भारत के टेस्ट कैप नंबर 311 सरफराज ने छाछठ गेंद में तूफानी बासठ रन बनाए थे और अंतर्राष्ट्रीय करियर की बेहतरीन शुरुआत की थी। गुरुवार को नौशाद काफी खुश थे। उन्होंने अपने बेटे को देखने के लिए राजकोट जाने की भी योजना नहीं बनाई थी, लेकिन मैच की पूर्व संध्या पर वो यहां पहुंच गए। नौशाद के साथ सरफराज की पत्नी रोमाना जहूर भी वहां मौजूद रहीं और दोनों की आंखों में खुशी के आंसू थे। सरफराज ने कहा, मैं ड्रेसिंग रूम में लगभग चार घंटे तक तैयार होकर इंतजार करता रहा। मैं सोचता रहा कि मैंने जीवन में इतना धैर्य रखा है, कुछ और रखने में कोई बुराई नहीं है। सरफराज ने अपने टेस्ट अनुभव के बारे में कहा कि क्रीज पर उतरने के बाद मैं पहली कुछ गेंदों के लिए नर्वस था, लेकिन मैंने अभ्यास किया और इतनी मेहनत की कि सब कुछ ठीक रहा। सरफराज ने कहा कि रन बनाना और प्रदर्शन उनके लिए उतना मायने नहीं रखता जितना उनके लिए अपने पिता की मौजूदगी में भारत के लिए खेलना है। उन्होंने कहा कि मेरे पिता का सपना था कि वो भारत की तरफ से खेलें, लेकिन दुर्भाग्य से कुछ कारणों से ये संभव नहीं हो सका। उन्होंने मुझ पर बहुत मेहनत की और अब मेरे भाई के साथ भी ऐसा ही कर रहे हैं। ये मेरे जीवन का सबसे गौरवपूर्ण क्षण था। रन और प्रदर्शन मेरे दिमाग में नहीं था जितना मैं अपने पिता के सामने भारत के लिए खेलकर खुश था। सरफराज ने कहा, पिता राजकोट आने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन कुछ लोगों ने जोर देकर कहा कि वो जाएं। जाहिर है कि उन्हें आना पड़ा क्योंकि उन्होंने केवल इस दिन के लिए इतनी मेहनत की थी। जब मैंने उनके सामने कैप ली तो वो काफी भावुक हो गए थे और मेरी पत्नी भी। मुझे लगा जैसे मेरे कंधों से कुछ दबाव उतर गया था, क्योंकि उन्होंने मुझ पर कड़ी मेहनत की थी और मैंने इसे बर्बाद नहीं किया। सरफराज ने अपनी पारी के दौरान कुछ शानदार स्वीप शॉट और लॉफ्टेड हिट लगाए। हालांकि दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से वो रन आउट हो गए। इसको लेकर उन्होंने कहा कि ये खेल का हिस्सा है, क्रिकेट में गलत संचार होता है, कभी रन आउट हो जाते हैं, कभी रन बन जाते हैं। मैंने लंच के समय जडेजा से बात की और उनसे कहा कि वो खेलते समय मुझसे बात करते रहे। मुझे खेलते समय बात करना पसंद है। ये मेरा पहली बार था। मैंने उनसे कहा कि जब मैं बल्लेबाजी के लिए जाता हूं तो खेलते समय मुझसे बात करते रहो। जब मैं बल्लेबाजी कर रहा था तो वो बात करते रहे और मेरा काफी समर्थन किया। किसी भी खिलाड़ी के लिए घरेलू क्रिकेट के वर्षों में संघर्ष करते रहना, साल दर साल रन बनाना और राष्ट्रीय टीम में मौका नहीं मिलना आसान नहीं है। सरफराज ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का स्वाद लगभग घरेलू क्रिकेट जैसा ही था, लेकिन कुछ स्पष्ट अंतर थे। उन्होंने कहा कि शुरू में मैं अजीब महसूस कर रहा था क्योंकि मेरे लिए ये एक लंबा समय रहा है, लेकिन बाद में मुझे लगा कि मैंने ठीक शुरुआत कर ली है। एक बार जब मैं अपने जोन में था तो मुझे ये मुश्किल नहीं लगा। घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अंतर ये है कि प्रथम श्रेणी क्रिकेट में दर्शक नहीं होते और आप राष्ट्रीय खिलाड़ियों का सामना ज्यादा नहीं करते।